So hello friends, welcome to Gaurav economic classes. और हम लोग आज green Revolution के अचीवमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। और सबसे बड़ी बात, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, प्लेलिस्ट सेक्शन में आप जाइए, Indian Economic development के सारे लेक्चर्स पढ़े हुए हैं। और दूसरी बात, अगर आपको इन लेक्चर्स के रिगार्डिंग कोई डाउट होता है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 8881988317। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और हम लोग पढ़ेंगे क्या क्या चीज़ें हुई। सबसे पहली बात देखिए, green Revolution के आने की वजह से green revolution mainly HYV seeds आए थे। HYV seeds, HYV, तो HYV seeds हमारे आए थे। HYV seeds mainly क्या थे? HYV seeds ऐसे सीड्स थे जिसके आने की वजह से हमारी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी फूड ग्रेन वगैरह की। तो इसी को ही हम पढ़ेंगे कि green Revolution के क्या क्या अचीवमेंट्स थे, कैसे कैसे green Revolution ने हमें फ़ायदा पहुंचाया। Thanks to agrarian reform, agriculture में जो रिफॉर्म हुए उसको thanks, क्योंकि इससे हमारी काफ़ी ज़्यादा आउटपुट हमारा बढ़ गया था। सबसे पहले हमारा जो agriculture सेक्टर था बैकवर्ड और स्टैग्नेंट था, मतलब बहुत ही पिछड़ा हुआ हमारा agriculture सेक्टर था, स्टैग्नेंट था, मतलब रुका हुआ था बिल्कुल, उसमें कोई भी ग्रोथ नहीं हो रही थी। और ये green Revolution के आने के बाद हमारा सेक्टर जो agriculture सेक्टर वो डेवलपिंग सेक्टर में काउंट होने लगा, agriculture सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट देखा जाने लगा। तो ये सब green Revolution की वजह से हो रहा था, उसी को हम लोग डिटेल में और पढ़ते हैं। देखिए यहाँ क्या लिखा है, the term green, green का मतलब क्या होता है? ग्रीन का मतलब होता है क्रॉप और रिवोल्यूशन का मतलब होता है स्पर्ट। स्पर्ट मीन्स होता है उछाल। तो क्रॉप की प्रोडक्टिविटी में क्या हो गया, एकदम से उछाल आ गया काफी ज्यादा। तो together this term implies a spurt in crop production. इन दोनों टर्म को अगर हम कंबाइन कर दें तो स्पर्ट इन क्रॉप प्रोडक्शन मतलब क्रॉप प्रोडक्टिविटी में उछाल आना। और ये कब से हुआ था मेनली? तो green Revolution हमारे इंडिया में इंट्रोड्यूस हुआ था 1965 में, बट उसका फायदा 1967 से 68 में हमें काफ़ी ज़्यादा दिखा। फूड ग्रेन प्रोडक्शन हमारा इंक्रीज हो गया था, 25% हमारा फूड ग्रेन प्रोडक्शन बढ़ गया था, पहले से 25% हमारा फूड ग्रेन प्रोडक्शन बढ़ गया था because of green revolution. और इंडिया अब सेल्फ सफिशिएंट बन गया था हमारा फूड ग्रेन के मामले में, मतलब हम लोग बाहर से अब इंपोर्ट नहीं करते थे चीज़ें। जैसे हम पहले मैंने आपको बताया भी था कि हम लोग यूएसए वगैरह से इंपोर्ट करते थे चीज़ें, बस आज के टाइम हम लोग इंपोर्ट नहीं कर रहे थे। अब देखिए सबसे green Revolution के देखिए जो फायदे हैं उसको मैंने उसको बुक्स में जो आपके हैं फेज़ 1 और फेज़ 2 में डिस्ट्रीब्यूट करा गया। फेज़ 1 था मिड 60s से मिड 70s के बीच में। मिड 60s से मिड 70s के बीच में जो green Revolution का फायदा है वो पंजाब, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में देखा गया। और green Revolution में जो HYV seeds introduce करे थे, मतलब जो हाई क्वालिटी के सीड्स इंट्रोड्यूस करे गए थे वो पहले वीट और राइस में इंट्रोड्यूस करे थे, मतलब वीट और राइस की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने का काम करा गया था। बाकी ये सारे बहुत सारे क्रॉप्स में आ गए, पल्सेस वगैरह में आ गए, मेज में आ गए, ज्वार में आ गए, बट मेनली जब स्टार्ट हुआ था तो वीट और राइस की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए ही green Revolution का डिस्कवरी हुई थी। अब देखिए, अब During the phase the impact, अब सबसे पहली बात मिड 70s और मिड 80s में जो का फेज है उसमें देखते हैं। सबसे पहला देखिए क्या लिखा है, स्पर्ट इन क्रॉप प्रोडक्टिविटी। मैंने आपको 10 बार बताया प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या होता है। प्रोडक्टिविटी का मतलब होता है पर हेक्टेयर आउटपुट हमारा कितना है। तो देखिए प्रोडक्टिविटी ऑफ वीट, प्रोडक्टिविटी जो वीट की थी 2018-19 में कितनी ज़्यादा थी, 3408 kg per hectare, मतलब इतना एक हेक्टेयर में हमारा क्रॉप होता था, कंपेयर टू 660 हमारी होती थी 1951 में। देखिए कितना ज़्यादा इंप्रूव हुआ, 1950 में 660 kg होता था और आज के टाइम 2018 के टाइम 3408। यही राइस में भी हुआ, राइस का प्रोडक्टिविटी 2018-19 में हमारी थी 2665 और 1951 में थी 665 पर हेक्टेयर। और मेज़ में भी यही हुआ, 1114 kg per hectare productivity थी 2018-19 में और 1951 में थी 704 kg per hectare, ठीक है ना। तो आप देख रहे होंगे कि कैसे हमारा जो वीट, राइस, जितने भी मेजर क्रॉप्स थे उनका क्या कहते हैं कैसे प्रोडक्टिविटी हमारी काफ़ी ज़्यादा बढ़ी because of HYV seeds और जो कि green Revolution के टाइम आए थे। दूसरा पॉइंट है तो और इन सब की वजह से हमारा जो agriculture सेक्टर है उसमें जो एक लॉन्ग पीरियड स्टैग्नेशन था, लॉन्ग पीरियड स्टैग्नेशन मतलब होता है जो लॉन्ग पीरियड से agriculture सेक्टर हमारा ग्रो नहीं कर रहा था, उसमें वो ग्रोथ देखने को हमारी मिली। सब्सटेंशियल राइज इन एकरेज, देखिए सब्सटेंशियल राइज इन एकरेज मतलब क्या होता है, देखिए हमारा जो एरिया अंडर कल्टीवेशन था वो हमारा भी अब बढ़ गया था। पहले क्या था, बैरन लैंड। बैरन लैंड मतलब क्या होता है, जिस लैंड में हम हार्वेस्टिंग कल्टीवेशन नहीं कर सकते हैं, बट green Revolution के आने से पहली बात HYV seeds है जो बहुत ही हाई क्वालिटी सीड्स, मतलब उनमें ज़्यादा आपको कम फर्टिलाइजर्स वगैरह की नीड नहीं पड़ती थी, और केमिकल फर्टिलाइजर्स वगैरह भी डिस्कवरी हुई green Revolution के टाइम, जिससे आपको खेत को जोतने की जरूरत नहीं पड़ती थी। फैलोइंग मतलब होता है खेत को जोतना, तो अब खेत को जोतने की जरूरत नहीं पड़ रही थी, केमिकल फर्टिलाइजर्स का आप यूज करिए सॉइल्स में, तो आप क्या कहते हैं अच्छे से आपकी प्रोडक्टिविटी और जो स्टेम्स हैं, जो पेड़ की आपकी स्टेम्स हैं वो अंदर तक चली जाएंगी with the help of chemical fertilizers, और प्रोडक्टिविटी भी काफ़ी ज़्यादा हमारा प्लांट देगा। तो इसकी वजह से केमिकल फर्टिलाइजर आने की वजह से, HYV seeds आने की वजह से हमारी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई, हमारे एरिया अंडर कल्टीवेशन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। अब किसान टाइम लैग, मतलब जो अब किसान पहले फसल क्या कहता है, बोता है, पहले बीज बोता है फिर फसल काटता है ना, तो फसल जो बीज बोने और फसल काटने का जो टाइम था वो बहुत ही कम हो गया था, क्योंकि भाई जैसे बीज बोए तो उसके टाइम कुछ टाइम पीरियड बाद फसल हो जाती थी अच्छी तैयार, तो वो अब टाइम गैप कम होने लगा। तो इससे किसान क्या करने लगा, हमारा जो फार्मर था वो दूसरे क्रॉप्स भी अब लैंड में हार्वेस्ट करने लगा, उगाने लगा, ठीक है, ये सब चीजें करने लगा, ठीक है ना। तो इससे क्या हुआ, अंडर हमारा जो कल्टीवेशन एरिया था वो बढ़ा, हमारा रोटेशन ऑफ क्रॉप होने लगा, मतलब कि एक ही लैंड में हम कई सारी क्रॉप्स को कल्टीवेट कर सकते थे, ठीक है ना। अब देखिए 1950 में हमारा 13 करोड़ हेक्टेयर ऐसा एरिया था जहां हम फार्मिंग वगैरह कर सकते थे, बट अब आज के टाइम 19 करोड़ हमारा हेक्टेयर ऐसा लैंड हो गया जहां हम फार्मिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो फैलोइंग मतलब मैंने आपको बताया क्या होता है, फैलोइंग मतलब होता है जोतना, खेत को जोतना। और केमिकल पहले क्या होता था, खेत को जोतता था, फिर उसके बाद सोइंग करता था, फिर उसके बाद फसल बीज बोता था किसान। बट आज के टाइम क्या है, आज के टाइम खेत नहीं जोते जाते हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स का ही यूज करके केमिकल फर्टिलाइजर ही सारा काम कर देते हैं, ठीक है ना। तो HYV technology के प्रायर पहले हमारा ये फैलोइंग का सिस्टम चलता था, खेत जोतने का सिस्टम चलता था, बट आज के टाइम केमिकल फर्टिलाइजर्स इतने ज़्यादा फर्टिलाइजर्स आ गए, केमिकल फर्टिलाइजर्स, तो उसका आप यूज़ करके आप अच्छी से अच्छी प्रोडक्टिविटी गेन कर सकते हैं, ठीक है। Shift from subsistence to commercial farming, आज के टाइम अब ये HYV seeds आने के बाद प्रोडक्टिविटी किसान की, जो किसान फार्मर हमारा काम कर रहा था उसके लिए प्रोडक्टिविटी तो बढ़ गई, और उसने अपना पॉइंट ऑफ व्यू चेंज करा, अपना नजरिया आउटलुक भी चेंज करा। अब वो सबसिस्टेंस फार्मिंग नहीं कर रहा था। सबसिस्टेंस फार्मिंग मैंने आपको बताया था वो फार्मिंग जो आप पेट भरने के लिए बस कर रहे हैं, बेयर मिनिमम, और वो फार्मिंग अब नहीं कर रहा था, अब वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से फार्मिंग कर रहा था, मतलब एक्स्ट्रा प्रोड्यूस कर रहा था और उसे मार्केट में जाके सेल कर रहा था। तो ये एक अच्छी बात है, मार्केट सरप्लस प्रोड्यूस कर रहा था। मार्केट सरप्लस मतलब होता है कि पहले तो अपना आपने कंज्यूम कर लिया जो भी प्रोड्यूस करा, साथ में एक्स्ट्रा भी कुछ प्रोड्यूस करा जो आप मार्केट में जाके सेल कर रहे हो, जिससे आप क्या क्या कहते हैं कि आप एक तरीके से फार्मिंग को अब आपने कॉमर्शियल फार्मिंग में चेंज कर दिया। पहले आप सबसिस्टेंस करते थे कि अब भाई बस पेट भर जाए उतनी ही फार्मिंग करनी, बट आप commercial farming business point of view से भी फार्मिंग कर रहे हो, तो ये क्या है, ये एक साइन ऑफ ग्रोथ है, ग्रोथ डेवलपमेंट की, हाँ हमारा फार्मिंग सेक्टर में ग्रोथ हो रही है, डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है ना। यही लिखा है। मार्केटेबल सरप्लस मतलब क्या होता है, देखिए it refer to the surplus of farmer output over the above on farm consumption, मतलब कि जो कंजप्शन के अलावा जो माल बचता है, जैसे मैंने एक कुंटल वीट क्या कहते हैं कि करा फार्मिंग, उसका करा हार्वेस्टिंग करा, मैंने प्रोड्यूस करा एक कुंटल वीट, उसके बाद मैंने हाफ क्या कहते हैं कुंटल कंज्यूम कर लिया विद इन अ ईयर, और हाफ कुंटल मैंने सेल कर दिया जाके मार्केट में। तो क्या हुआ, हाफ कुंटल जो मैंने सेल करा उससे मेरा एक कॉमर्शियल फार्मिंग में मेरी फार्मिंग चेंज हुई। अब मैं बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉफिट ओरिएंटेड काम कर रहा हूँ, अब मुझे फायदा होगा तो मैं agriculture सेक्टर को डेवलप करूंगा। तो यही सारी चीज़ें हैं। तो मार्केटेबल सरप्लस ऑफ वीट का फॉर्मूला क्या होता है, आउटपुट ऑफ वीट जितना आपने प्रोड्यूस करा था और जितना आपने प्रोड्यूस करा माइनस जितना आपने कंज्यूम कर लिया, उसको आप माइनस कर दीजिए, आपका सरप्लस निकल आएगा, ठीक है ना। अगर सरप्लस सेल करने के बाद आपके पास क्या आएगा, पैसा आएगा, और पैसे को हम क्या कहते हैं फर्दर प्रोडक्शन में यूज कर सकते हैं, कंज्यूमर गुड्स खरीद सकते हैं, किसान अपने जो बाकी चीजें हैं वो खरीद सकता है। और एक अच्छी चीज है, मतलब अच्छी चीज है कैसे भाई, किसान अगर ज्यादा प्रोड्यूस कर रहा है तो वो सेल करेगा, मार्केट में जाके सेल करेगा, तो वो अपने पर्सनल यूज़ के लिए कोई और चीज़ें भी खरीद सकता है जो पहले वो नहीं खरीद पाता था, कंज्यूमर गुड्स खरीद सकता है जो कंज्यूमर परचेज करते हैं। मैंने आपको मैक्रो में बताया था कंज्यूमर गुड्स कौन से गुड्स होते हैं। तो ये सारे फायदे थे। अब देखिए next, change in farmer outlook. अब फार्मर का नजरिया बदल गया था। देखिए मैंने आपको बताया अब फार्मर जो है सबसिस्टेंस फार्मिंग नहीं करता, मतलब पेट भरने के लिए फार्मिंग नहीं कर रहा था, अब वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से फार्मिंग कर रहा था, कॉमर्शियल फार्मिंग कर रहा था। तो फार्मर का क्या कहते हैं कि अब चेंज हो रहा था हमारा outlook. Self sufficiency in food grain production, हमारा वीट और राइस और जितने भी फूड ग्रेन है उनमें हम सेल्फ सफिशिएंट हो गए थे। अब हमें बाहर से किसी कंट्री से इंपोर्ट वगैरह नहीं करना पड़ रहा था। Increase in crop production because of green revolution की वजह से हमारी क्रॉप प्रोडक्टिविटी जो बढ़ी थी, तो उसकी वजह से हमारी इतनी प्रोडक्टिविटी बढ़ गई कि हमारा बफर स्टॉक हम लोग इतना ज़्यादा हो गया कि बफर स्टॉक हम मेंटेन करके रख रहे हैं, हमें बाहर से इंपोर्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ रही थी, ठीक है ना। अब देखिए तो the stock are use during the period of, अब देखिए मेनली मैंने आपको बताया था, एक सिंपल सी बात है, अगर किसी कंट्री में अगर इस साल मान लीजिए क्रॉप प्रोडक्टिविटी आपकी फसल बहुत अच्छी होती है, तो आपकी अगर फसल इस साल अगर अच्छी हुई तो नेक्स्ट ईयर आप मान लीजिए अगर आपकी फसल नहीं अच्छी हुई कंट्री में, मान लीजिए एक साल 2017 में हमारी बहुत अच्छी क्रॉप उगा और 2018 में नहीं हुआ, तो जो 2018 में क्रॉप हमारा नहीं सही से हुआ है तो उसमें क्या 2017 का एक्स्ट्रा आउटपुट था जो हमने सरप्लस बफर स्टॉक में रखा है वो हम 2018 में हम यूज़ कर सकते हैं कि नहीं यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपल सी बात है, जो एक्स्ट्रा माल है वो हम नेक्स्ट ईयर यूज़ कर सकते हैं जिस साल हमारी फार्मिंग वगैरह अच्छी नहीं हुई है। तो वही वहाँ यहाँ लिखा है कि these stock are use during the period of lean. Lean मतलब होता है लो, जब लो सप्लाई हो फार्म आउटपुट की, जब जिस साल फसल अच्छी नहीं हुई है तो उस साल हम क्या कहते हैं इस सरप्लस आउटपुट का यूज कर सकते हैं। और जो रिवॉल्यूशनरी राइस हुआ था आउटपुट में, तो ग्रोथ will self sufficiency, मतलब कि बोलने का मतलब ये है कि हमारा जो agriculture सेक्टर इतना बढ़िया राइस करा था, ये मतलब मेनली ये है कि ग्रोथ हुई और हम साथ ही साथ सेल्फ सफिशिएंट भी बन गए थे, ठीक है ना। तो ये सारे हमारे रिफॉर्म थे, हम लोगों ने पढ़ा कि कैसे rise in general reform, technical reform मैंने पढ़ाया आपको, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म को लैंड रिफॉर्म भी बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने बताई और ये सारे green Revolution के क्या थे, ये सब बेनिफिट्स थे green Revolution के टाइम जो हमें बेनिफिट्स देखने को मिले, ठीक है। अब देखिए, अब gain of green revolution significant but not sufficient. देखिए गेन तो हुआ green Revolution, बट इसके क्या कहते हैं हम लोग बोल सकते हैं कि कुछ इसके वो भी नहीं हुए कि मतलब हाँ इसका मतलब जिस तरीके से गेन देखा जा रहा था उस तरीके से नहीं हुआ, ठीक है। तो हम लोग इसे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और so keep watching Gaurav economic classes. Next video में इसको पढ़ते हैं हम लोग।